दोस्तों हम सभी चाहते हैं कि हमारा जो चहरा है उस पर original जो हमारी skin है जो actual जो हमारी skin है वो नजर नहीं आनी चाहिए और इसके लिए हम बहुत सारे प्रियास भी करते हैं हम तरहा तरहा के serums लगाते हैं तरहा तरहा के cosmetics का अस्तमाल करते हैं और साथी साथ में बहुत सारे ऐ जिनके लिए हमें 1000 रुपए खर्च करने पड़ते हैं लेकिन हर व्यक्ति को इन प्रोफेशनल ट्रीटमेंट से एक जैसा रिजल्ट मिले इसकी कोई शॉरटी नहीं है क्योंकि हर एक की जो स्किन है उसका रिस्पॉंस अलग-अलग है और जब स्किन का रिस्पॉंस अलग-अ क्योंकि ट्रीटमेंट से रिजल्ट मिले या ना मिले जेव धीली होना डेफिनेटली लाजमी बात है तो आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं दही के अंदर चार चीजों को कैसे मिलाया जाए और उन चीजों को मिला करके कैसे अपने चेहरे पर इस्तमाल किया जाए जिसकी बज़ा से हमारी स्किन को हम टाइटनिंग एफेक्ट दे सकते हैं दोस्तों देखे एजिंग जो है वो इस प्रत्वी का और इस दुनिया का एक सतत सत्य है सतत सत्य का मतलब है कि इस एजिंग की प्रक्रिया को टाला नहीं जा सकता लेकिन हाँ इस प्रक्रिया क भी बात आती है, तो हमारे कान, नाक, मुँ सब बंदो जाता है, हमें लगता है कि अंदर से करने की क्या जरुवत है, जब बुढ़ापा बाहर दिखाई दे रहा है, तो बाहर ही क्यों ना चीजों को लगाया जाए और उनको बहतर रिजल्ट्स लेने के लिए बारबार ट्रा किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, अगर आप अपनी स्किन को सच में एजलिस रखना चाहते हैं, तो आपको डेफिनेटली अंदर भी अपनी बॉड़ी के काम करना होगा, और एवन मैं तो हमेशा कहता हूँ, कि सत्तर प्रतीशत जो पार्ट है आपकी बॉड़ी का, व आज के इस वीडियो के अंदर हम दो चीज़ें सीखेंगे, हम पहली चीज़ेंगे कि दही के अंदर कौन सी वह चार चीज़ें हैं, जिनने मिला करके, अगर हम अपने चहरे पर लगाते हैं, कुछ दिनों के लिए लगाता, तो कैसे हम अपनी स्किन की जो धीली होती हुई परत है, उसे वापस टाइट कर सकते हैं, दूसरी चीज़ में हम यह सीखेंगे कि किस तरीके से हम अपनी स्किन के अंदर कॉलेजन का जो प्रोडक्शन है, उसे बढ़ा सकते हैं, तो मेक शॉर इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, तो इस वीडियो को देखके अगर को दावा करता हूँ, एक से डेड़ महीने के अंदर ही आप आपकी एक्चुल एक से आठ से दस साल तक चोटे दिख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको प्रियास लगातार करने होंगे, कोई जादू की छड़ी नहीं है कि एक बार आपने किया और सब कुछ बहतर हो गया, हर रोज आपको इस प्रियास को करना है और हर रोज किये जाने वाले प्रियास से आप देखेंगे कि एक महीने के अंदर ही आपको बहुत remarkable results मिल रहे हैं, देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज के वीडियो को और जानते हैं सबसे पहले कि किस तरीके से हमें बाहर से आप जब skin specialist doctors के पास जाते हैं तो वापों कहते हैं कि आपकी skin में dullness है, आपकी skin में wrinkles दिखाई दे रहे हैं तो आप lactic acid पील करवा लीजे और ये वही lactic acid है जो कि परमात्मा ने हमें दही के माध्यम से बहुत ही कम रुपयों में दिया है बट हम उसे अंदेखा कर देते है हमें इस पूरे DIY को बनाने के लिए 3 चमच जो है वो दही लगने वाली है लेकिन दही के अंदर पानी बिलकुल भी नहीं होना चाहिए तो इसके लिए आपको लगने वाली है hunged curd मतलब की दही के 3-4 चमच लेकर उसे एक या तो छली में डाल करके रख दीजे या फिर एक पाउडर, grandfather 파ाउडर क्यों चाहिए हमें है पर फ्लाकशीत का पाउडर इस लिए चाहिए जिए ज़िए रहोता है omega 3, omega 6, omega 9 और यह omega 3, omega 6, omega 9 जो है के हमारी धी एजिंग प्रॉपरटी देने में हमारी मदद करता है हमारे पोर्स को श्रेंक करने में हमारी मदद करता है, हमा नज़र आ रहा रहे हैं तो ये आपको फ्लैक्सीत का पाउडर खतमकरने में तो एक चमच फ्लैक्सीत का पाउडर लेना है आप इसे घर में ग्रैंडर पीज़ कर बहुत असानी से थियार कर सकते हैं तो एक चमच आपको इस возможность यंदर और अच्छे से इसे मिला लेना है मिलाने के बाद मैं इसे 30 मिनट के लिए मतलब कि आदे गंटे के लिए छोड़ देना है क्योंकि ये जो omega 3, 6 और 9 का combination है जब दही के lactic acid के साथ मिलेगा तो इनके बीच में एक chemical reaction होती है जिसे पूरा होने में कम से कम 30 से 40 मिनट लगते है तो अगले जो 3 ingredients है वो हम आदे गंटे के बाद ही मिलाएंगे अभी सिर्फ हमने यहाँ पर गाढ़ा दही लिया है तीन चमच और एक चमच अलसी के बीजों का powder लेकर के मिला करके इसे रख दिया है आदे गंटे के बाद अब आपको इस mixture के अंदर बाकी की जो 3 चीज़ें add करनी है उसमें पहली जो चीज़ आती है वो आता है चौथाई चमच fit curry powder fit curry जो है वो हमारी skin को toning effect देता है और साथी साथ अगर हमारी skin में किसी भी तरह का अंगल infection चल रहा है उसे खतम करता है और इसके अलावा अगर हमारी skin के अंदर किसी भी तरह का लटकन आ गई है skin daily पड़ गई है उसे tight करने में भी ये हमारी मदद करता है fit curry को आप साबुत ले लीजे उसे घर में ही grind कर लीजे, कूट लीजे, छान लीजे और उसका powder बन करके तयार हो जाएगा एक चौथाई चमच उसको आपको दही और जो अपका फ्लैक सीट का जो mixture है इसके अंदर add कर देना है नमबर दो जो ingredient दोस्तों आपको इसके अंदर add करना है वो है muletti powder muletti जो है जिसको licorish कहा जाता है English के अंदर यह scientifically proven हो चुका है कि यह skin को whitening effect देने के साथ skin को tightening effect भी देती है जिसकी वज़ा से यह हमारी skin के उपर जो aging के लक्षन नजर आते हैं उन्हें खत्म करने में बहुत ही जादा important role play करती है तो muletti powder आपको यहाँ पर लेना है एक चौथा ही चमच कस्तूरी हल्दी कस्तूरी हल्दी जो है वो एक antibacterial infection को कतम करने के साथ हमारी skin को beautification देने में हमारी मदद करती है जिसकी वज़ा से हमारी skin में चमक आती है हमारी skin पर glow आता है और हमारी skin के अंदर किसी भी तरह के जो dead cells जमा होते है उन्हें भी निकालने में यह हमारी बहुत साथ मदद करता है तो इन तीनों चीजों को दही और flex seed के mixture के साथ मिला करके एक smooth paste बना लीजे चहरे को साफ कीजे किसी भी अच्छे एक face wash के साथ इसे दो लीजे जब भी यह face wash की बात करते हो तो मैं हमीशा एक ही face wash recommend करता हूँ कि आपकी skin चाहे किसी भी तरीके की हो आपको skin affairs का hydrating face wash जो है वो try करना चाहिए यह skin affairs का hydrating face wash है यह बहुत ही जादा healthy तरीके से आपकी skin के pH को balance करता है जिसकी वज़ा से आपकी skin ना तो बहुत ज़दा dry होती है ना oily होती है बस बहुत अच्छे से clean हो जाती है और सबसे अच्छी बाती है कि यह product बिना किसी chemical के बिना किसी synthetic material के बना है 100% organic है और उससे भी important बाती है कि यह environment friendly है face wash करने के बाद इस face pack को अपने चहरे पर लगाईए आदे घंटे के लिए छोड़िये और इस आदे घंटे में आप चाहे लेट जाएए एक अच्छा music सुनिये कोई किताब पढ़ लीजे पर किसी भी tension वाले काम में मत आईएगा relax कीजे, chill कीजे खुद से प्यार कीजे, खुद से बाते कीजे और enjoy कीजे इस आदे घंटे को और आदे घंटे के बाद अपने चहरे पर छोटे छोटे सर्कल्स बनाते हुए massage कीजे और massage जब अच्छे से हो जाए 10 से 15 मिनिट के लिए तो उसके बाद अपने चहरे को wash कर दीजे massage जब आप कर रहे हूँ तो मैं हमेशा recommend करता हूँ कि आपके steps हमेशा upward होने चाहिए और outward होने चाहिए जितना जादा अब सही तरीके से massage करेंगे उतना जादा अच्छे results आपको इस face pack के मिलने वाले हैं इस face pack को wash करने के बाद आपको एक अच्छा oil free moisturizer लगाना है जिसके लिए भी link में आपको description box में दे दूँगा और इस pack को आपको daily करना है एक महीने तक अगर आपको बहुत अच्छे results मिलते हैं तो आप इसको जिन्दगी भर रोज कर सकते हैं जोकि ये आपकी skin को हर रोज एक नया बहतर look देने में आपकी मदद करेगा तो दोस्तों ये तो बात हुई कि बाहर से कैसे हमें daily skin को tight करने के लिए प्रयास करने है लेकिन अंदर से जो हमारी उम्र बढ़ रही है उसके साथ जो collagen का production हमारी skin में कम हो रहा है और आपको मैं एक और बात बता दूँ कि 20 साल की age के बात में हर साल हमारी skin के अंदर 1% जो collagen है वो कम होता जाता है इसका मतलब कि हम हर साल पहले के तुलना में बहुत ज़्यादा बूड़े दिखाई देना शुरू हो जाते है तो बहुत ज़रूरी होता है collagen को अपनी skin में जादा से जादा बनाना और इसकी लिए आप पार्केट में बहुत सारे collagen के supplements उठाते हैं लेना शुरू कर देते हैं मैं हमेशा कहता हूँ कि कब तक अपनी skin को बेसाखियों पर रखोगे हमेशा अपनी skin को खुद से motivate कीजिए कि वो खुद से collagen का production करें ताकि आपकी skin naturally ageless रह सके और इसकी लिए मैं हमेशा आपको recommend करता हूँ कि आपको सिबक्थॉन berry powder इस्तमाल करना चाहिए सिबक्थॉन berry powder जो है वो एक तरह की berry होती है जो विशेश का बरफीली जगों पर होती है शिया चिन है हिमाले है या इसी तरह की जो दूसरे ही इलाके होते हैं बहाँ पर होती है इसे सुखाया जाता है सुखा कर इसे crush करके इसका powder बनाया जाता है और इस powder को जब हम हर रोज लगबग एक चम्मच रात को सोने से पहले गरम दूद या गरम पानी के साथ सेवन करते हैं तो ये हमारे शरीक के अंदर जा करके तवचा की कूशिकाओं को मोटिवेट करता है नया collagen प्रड्यूस करने के लिए और जब skin खुद बखुद collagen बनाती है तो हमारा age जो है वो अपने आप कम दिखाई देना शुरू हो जाता है बस आपको इसे लगातार इस्तमाल करना है अब एक सवाल आता है कि सर कितने महीने या कितने साल दोस्तों देखिए हर रोज हम बूड़े हो रहे हैं और उस बुड़ापे को धकिलने के लिए हमें हर रोज प्रयास करने मतलब जब तक आप अपने आपको यंग रखना चाहते हैं यूथफुल रखना चाहते हैं तब तक आप इसका सेवन करते रहे हैं ताकि आपकी skin इसका production जो है वो regularly करती रहें इसे रोज अपने रूटीन में शामिल कीजे इस DIY को भी follow कीजे और एक महिने के बाद मुझे अपना feedback जरूर दीजेगा सबी products को purchase करने का link मैं description box में और pin comment में डाल दूँगा जहां से जाकर के आप इसे easily check out कर सकते हैं दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का video content आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो make sure कि एक like का button दबागर के motivation जरूर दीजेगा जादा से जादा लोगों तक share कीजेगा तकि जादा से जादा लोग इस benefit को उठा सकें और अपनी skin को ageless बना करके youthful appearance का अनुभव कर सकें आपका प्यार आप जैसे मुझे देते हैं हैं बिल्कुल बैसे ही देते रहेंगे इसी आशा के साथ आप सल विदा लेता आपका knowledge रेंग डॉक्टर मैनुच तैंक्यू सो माच बबाई लव यू आल